अमेरिका ने सीरिया इस्लामिक स्टेट और अलकायदा से जुड़े आतंकी ग्रुप्स के ठिकानों पर हमला किया। इसमें सैंतीस आतंकी मारे गए हैं। अमेरिकी सेना ने रविवार को कहा कि उन्होंने सीरिया में दो अलग अलग दिन ऑपरेशन को अंजाम दिया। 16 सितंबर को मध्य सीरिया में आईएसआईएस के ट्रेनिंग सेंटर पर एयर स्ट्राइक की गई थी। इसमें 28 आतंकी मारे गए। इसके बाद अमेरिका सेना ने उत्तरी पश्चिमी सीरिया में हमला किया, जिसमें अलकायदा ग्रुप के नौ आतंकी मारे गए। अमेरिकी सेना के मुताबिक हमले में अलकायदा संगठन से जुड़ा हुर्रस अल दीन का एक टॉप लीडर अब्द अल रऊफ मारा गया है। वो सीरिया में मिलिट्री ऑपरेशंस की देखरेख करता था। सीरिया एक मुस्लिम बहुल देश है, जहां पर चौहत्तर प्रतिशत सुन्नी और 10 प्रतिशत शिया आबादी है। सीरिया में काफी कम आबादी होने के बाद भी एक शिया लीडर बशर अल असद शासन कर रहे हैं। बशर को हटाने के लिए सीरिया में 2011 में संघर्ष छिड़ गया था, लेकिन वो आज भी सत्ता में कायम है। हालांकि इसके लिए देश को बड़ी कीमत चुकानी पड़ी है।